नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पर। मैं हूं नीलू व्यास। प्रधानमंत्री narendra modi दो दिन के Varanasi दौरे पर हैं। Varanasi जो उनकी कंस्टिट्यूएंसी है, और बार-बार इस बात को यह बताया जाता है कि देखिए Varanasi में जितना विकास का कार्य हुआ है वो केवल और केवल narendra modi जी की वजह से हुआ है। हुआ भी है, लेकिन जो चीजें नहीं होनी चाहिए थी वो भी हो रही हैं। और वहां पर एक नहीं ऐसी कई चीजें सामने आई हैं जिसको गोदी मीडिया रिपोर्ट नहीं करता है। अगर आप गोदी मीडिया देखें तो उसके हिसाब से तो इस समय Varanasi में इतना विकास हुआ है कि बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि दूध की नदियां बह रही हैं। Varanasi में किसी को कोई शिकायत ही नहीं है। Varanasi में सब कुछ बल्ले बल्ले है। क्यों? क्योंकि वहां वो प्रधानमंत्री narendra modi की कंस्टिट्यूएंसी है। अभी वंदे भारत की ट्रेन्स का इनॉग्रेशन Modi जी कर रहे हैं। उसके बाद आप देखें तो तमाम जो विकास कार्यों के जो प्रोजेक्ट्स हैं, क्योंकि चुनाव पास आ गया है तो उनको करना ही है, तो वो सारे विकास कार्यों और जितनी भी जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं उनको हरी झंडी देते हुए narendra modi नजर आ रहे हैं। कल भी आपने देखा था किस तरीके से अ, अ, मंत्रोच्चारणों के बीच से उनकी गाड़ी निकल रही थी। तो जिस तरीके का आवभगत प्रधानमंत्री का हो रहा है वो तो ठीक है, उ-, उनका स्वागत होना चाहिए, लेकिन क्या कोई मीडिया चैनल क्या इस बात को बताएगा कि Modi जी Varanasi का बंटाधार भी किस तरीके से करने में लगे हैं? एक तरफ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स तो बन रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो बंटाधार होता हुआ Varanasi है उसकी कहानी आज कौन बताएगा, उसके बारे में हम बात करेंगे। और दूसरी तरफ हम ये भी बात करेंगे कि इंडिया अलायंस को एक खुली चुनौती दी है Giriraj Singh ने, जो कि Modi जी के मंत्री हैं। उन्होंने कहा है कि किसी के पास भी हिम्मत हो तो वो narendra modi के खिलाफ आकर Varanasi से चुनाव लड़े। अभी आपने देखा था कुछ दिन पहले नीतीश कुमार ने एक रैली की परमिशन ली थी Varanasi में, लेकिन उस रैली को रद्द कर दिया गया, यानी कि उस रैली को परमिशन नहीं दी गई। तो आखिर जब उस रैली को परमिशन नहीं दी गई तो फिर Modi जी के मंत्री giriraj singh इस तरीके की चुनौती क्यों दे रहे हैं? क्या वो Modi जी को फंसाने में लगे हुए हैं? तो आज इसी सब पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ कांग्रेस के प्रवक्ता उत्तर प्रदेश से संजीव सिंह इस समय हमारे साथ जुड़ रहे हैं। संजीव जी, आपका बहुत बहुत लॉन्चर पर thank you so much for joining.
जी नमस्कार।
और जो पहला सवाल है वो यही है कि बार-बार ये दिखाया जाता है कि देखिए Varanasi का कितना ज्यादा विकास Varanasi में हुआ है और बिल्कुल राम राज्य एक तरीके से Varanasi में आ गया, अगर मैं ये कहूं। इस तरीके का माहौल गोदी मीडिया बताने की कोशिश करता है, लेकिन असलियत क्या है, चाहे वो घाटों अ, अ, की जो दुर्दशा है या फिर किस तरीके से Varanasi एक अंधकार में भी ढकेला जा रहा है, उसके बारे में कौन बताएगा? और मैं सुनना चाहती हूँ कि आखिर क्या कुछ आप Varanasi में देख रहे हैं।
नीलू जी, सबसे पहली बात कि जो सब्जबाग दिखाया गया है narendra modi जी के द्वारा, काशी के बारे में थोड़ा लोगों को बताना चाहता हूं कि काशी और बाबा विश्वनाथ ये हजारों वर्ष पुरानी संस्कृति वाला ये शहर है। और कहावत ये कही जाती है कि जिस तरह से काशी के जन्म के बारे में और बाबा विश्वनाथ के जन्म के बारे में गणना नहीं की जा सकती, तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी या narendra modi जी काशी और बाबा विश्वनाथ के बारे में उनकी गणना नहीं कर सकते। ये इतनी पुरानी शहर है। और इसको लेकर के क्या कहा था narendra modi जी ने कि जब वो शुरुआत में आए थे, कहते थे ना मुझे किसी ने बुलाया है, ना मैं आया हूं, मैं मुझे माँ गंगा ने बुलाया है। माँ गंगा के ये सपूत बन रहे थे और स्थिति ये है कि इसको क्योटो बनाना चाह रहे थे। क्योटो कहाँ बना है? जापान में, जहां पे भगवान गौतम बुद्ध इसी काशी में, Varanasi में, सारनाथ में आकर के पहला उपदेश अपने पांच शिष्यों को दिया और बनारस से वो बौद्ध धर्म का प्रचार हुआ। तो पहली बात को समझना चाहिए कि जो पैगोडा संस्कृति, संस्कृति लाना चाहते थे वो पैगोडा संस्कृति मात्र 600 से 700 वर्ष पुरानी, और काशी की पुरातन संस्कृति मुझे लगता है कि उसके बारे में 3000 से ज्यादा, जैसा विद्वान कहते हैं कि 3000 वर्ष पुरानी ये शहर है। तो पहली बात कि उनको खुद भी नहीं मालूम, और जिस तरह से बताया गया कि ये विकास किया गया, आपको थोड़ी कुछ चीजें बताना चाहता हूं। ये देखिए, ये एनजीटी ने ये कछुआ सेंचुरी के बारे में, ये सीधे पर्यावरण जो टेंट सिटी बनाई गई थी, आज गंगा का प्रदूषण इस स्तर पे कि 5500 बीओडी, जब narendra modi जी मां गंगा के जल का आचमन किए थे पैराशूट पहन करके, तो 5000 करोड़ रुपए नीरू जी खर्च हुए थे और प्रदूषण की मात्रा इतनी थी। तो ये मां गंगा के पूत हैं कि कपूत, आपके दर्शक तय करें। दूसरी तरफ जिस मां को अविरलता निर्मलता चाहिए थी, जहां स्वामी तमाम ऐसे गंगाविदों ने, मुझे लगता है कि आपको याद होगा कि उत्तराखंड में वहां पे प्रोफेसर सम अग्रवाल, नाम अभी मुझे भूल रहा है, सानंद, स्वामी सानंद का आपने देखा कि स्वामी सानंद 116 दिन वो व्यक्ति बगैर अन्न जल के तपस्या किए थे और यही कहते थे कि जो मां गंगा का जो जल का जो प्रवाह है वो रुक रहा है, और जो उत्तराखंड में डैम बनने थे की सरकार थी, क्योंकि आपको ख्याल होगा कि डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार ने उस समय गंगा विदों करने पे डैम रोक दिया था, लेकिन जो है narendra modi की सरकार ने डैम को नहीं रोका और स्वामी सानंद 116 दिन लगातार बगैर अन्न जल के थे। उनकी एक तरह से मृत्यु मैं नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा कि सरकार उनकी। और आज ये है गंगा की दुर्दशा कि आज आपको बता दूं कि गंगा के 32 नाले गिरते हैं इस शहर में, 32 सीवर के नाले गिरते हैं। और जब भी यहाँ पे कोई दूसरे देश का राष्ट्राध्यक्ष आया, चाहे चाहे जापान के प्रधानमंत्री आए हों, चाहे आपके फ्रांस के राष्ट्रपति आए हों, सारे जितने ऐसे आते हैं उनके सामने नालों के सामने सफेद पर्दे लगा दिए जाते हैं। और वे प्रधानमंत्री क्या सब जवाब दिखाएंगे। आज मैं Varanasi में हूं, टहल रहा था, ये देखिए तस्वीर है, दलितों की बस्ती के सामने पर्दे लगा दिए जा रहे हैं कि वो प्रधानमंत्री जो कहते हैं जाति जनगणना नहीं कराऊंगा, मेरे सामने 4 लोग गरीब हैं। अरे जिस प्रधानमंत्री को अपने संसदीय क्षेत्र में गरीब नहीं देखना पसंद करता है, वो व्यक्ति कैसे गरीबी दूर करने की बात करेगा। तीसरी बात आपको कहना चाहता हूं कि आज उन्होंने कल तमिल संगम एक कार्यक्रम किया गया जिस नमो घाट पे। बहुत दुर्भाग्यपूर्ण नीलू जी कहते हुए शर्म आ रही है कि डेढ़ महीने हो गए बीएचयू आईआईटी की छात्रा के साथ हुआ, वो हुए डेढ़ महीने हो गए और वो वो छात्रा दक्षिण भारत की है, वो दक्षिण की बेटी के साथ न्याय प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में नहीं हुआ, जो डबल इंजन की सरकार है, आज तक वो आरोपी पकड़े नहीं गए। और ये ये उस छात्रा का बयान है। तीसरी बात कहना चाहता हूं, चौथी बात कहना चाहता हूं, क्योंकि लोगों को बताना जो सब्जबाग दिखाया जा रहा है कि आज Varanasi में यहां पे सर्व सेवा संघ जो नमो घाट है, जहां पे नमो घाट बनाया गया वहां पे सर्व सेवा संघ था। सर्व सेवा संघ के बारे में आपको बता दूं कि वो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के विचारों को, विरासत को बढ़ाने के लिए उस समय जयप्रकाश नारायण जी के द्वारा, देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा और देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा और इन सारे महापुरुषों के साथ जो है वहां पे ये सर्व सेवा संघ की स्थापना की गई। 1960 में, 1961 में, 1968 में दो दो प्रधानमंत्रियों को रहते हुए बाकायदे रजिस्टर्ड बैनामा हुआ और पता चलता है कि उस जमीन को डिमोलिश कर दिया गया। वहां पे ये देखिए करोड़ों की किताबें बापू के चरणों में फेंक दी गई। ये वो सर्व सेवा संघ है जो सर्वोदय प्रकाशन हिंदुस्तान के छिहत्तर रेलवे स्टेशनों पे इनकी महापुरुषों की किताबों का प्रकाशन करने का काम करता है वो। और इस, इस स्थान की भूमिका आपको बता दूं कि जब 1975 में कांग्रेस की सरकार गिरी थी तो जेपी आंदोलन का ये प्रमुख केंद्र था। इस जेपी आंदोलन के द्वारा जो जनता पार्टी की सरकार बनी, जहां भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेता स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी सत्ता में आए और यही जेपी आंदोलन आगे चल करके जनता पार्टी की सरकार से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है। गिराना तो इसको कांग्रेस को चाहिए था, लेकिन ये लोग सोचिए कि न जेपी के सगे रहे, न आचार्य नरेंद्र देव के सगे थे, न कि वहां पे। और इसको लेकर कहना चाहता हूं कि आज इसको लेकर के डेढ़ सौ परिवार वहां रहा करते थे, डेढ़ सौ परिवारों को निकाल दिया गया। तमाम ऐसे देश के गांधी भी आए, उनके ऊपर मुकदमे दर्ज कर दिए गए।
ये चीजें तो आप ये बता रहे हैं कि डेढ़ सौ परिवार बिल्कुल बेघर हो चुके हैं, गांधी जी की विरासत को डुबो दिया है। क्या ये चीजें narendra modi को दिख नहीं रही हैं? क्या इस ये चीजों पर बनारस की जनता ने अपनी आंख पर पट्टी बांध ली है? क्योंकि बार बार ये कहा जा रहा है कि देखिए Modi जी आए तो इतना विकास हुआ, लेकिन अब ये तो पेपर कटिंग्स में आप दिखा रहे हैं। क्या ऑपोजिशन इन चीजों को रेज नहीं कर पा रहा है संजीव जी?
कांग्रेस पार्टी ने इसको लेकर के हमारी नेता, अगर आप ट्विटर पे जाएंगे तो आदरणीय प्रियंका गांधी जो उत्तर प्रदेश की प्रभारी हैं, इसको लेकर के लगातार ट्वीट किया और कांग्रेस पार्टी के साथ और विपक्षी दलों के लोग, समाजवादी पार्टी के लोग भी और कम्युनिस्ट पार्टी के लोग भी, हमारे प्रदेश अध्यक्ष अजय राय जी लगातार इनका धरना प्रदर्शन और जब तक और यहां तक कि जब बुलडोजर चला करके बापू की उस विरासत को गिराया जा रहा था तो हम लोग वहां खड़े, तो हमारे साथी जेल तक गए।
मैं स्वयं उसमें शामिल था। तो आज ये बताने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जनता लड़ी है। और नीलू जी, आज इसकी सच्चाई बता दूं कि Varanasi के लोअर कोर्ट में मुकदमे की सुनवाई narendra modi जी नहीं होने दे रहे हैं, क्योंकि वहां पे जज का अपॉइंटमेंट नहीं किया गया, जज को ट्रांसफर कर दिया गया। इतनी डरे हुए लोग हैं, क्योंकि आज हमारे पास डॉक्यूमेंट, उस संस्था के लोगों के पास डॉक्यूमेंट है। अगर वो डॉक्यूमेंट लेकर के जाएंगे तो क्या करें, क्योंकि सरकार की गुंडागर्दी क्या है।
संजीव जी, आप बोलिए, आप क्या कह रहे थे, बोलिए।
Varanasi के इसलिए देखे कि एक सब्जबाग दिखा करके मैं ये एक चीज कहना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री कंस्टिट्यूंसी में लोग बहुत उम्मीद किए थे कि लोगों ने देश को सांसद नहीं, देश को प्रधानमंत्री दिया था Varanasi के लोगों ने। आज क्या किया, आज यहाँ पे सबसे बड़ा बुनकरों का Varanasi साड़ी उद्योग है, आप सुनी होंगी, देश विदेश में बनारस की साड़ियां मशहूर हैं। बनारसी साड़ी उद्योग आज डूब रहा है क्योंकि आज यहाँ पे कच्चा माल महंगा मिलता है, बिजली की सब्सिडी उत्तर प्रदेश सरकार ने छीन ली। आज वो बुनकर अपना खून बेच करके टोटो जैसी ऑटो रिक्शा चला करके अपने परिवार को पाला। ये तो बनारसी साड़ी उद्योग की है। गंगा, मां गंगा की बात की, ये वही सरकार है कि 18% जीएसटी लेकर के गंगा जल को बेचा जा रहा था। मैं इसीलिए कहता हूं, हम भोजपुरी में एक कहावत हम लोग कहते हैं कि माई से कमाई करने वाली पहली संतान हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, जो गंगा जल को बेचने का काम किया। तीसरी बात कहना चाहता हूं कि यहाँ पे दिरेका जो रेलवे का एक बड़ा कारखाना जहां, जहां पे डीजल इंजन बनते हैं नीलू जी, आज भी कांग्रेस की देन थी कि आज भी पचास हजार परिवार पलते हैं। कांग्रेस हमारे उत्तर प्रदेश में नहीं है, केंद्र में नहीं है, लेकिन आज ऐसा एक कोई संस्थान प्रधानमंत्री यहाँ साढ़े नौ साल हो गया, एक ऐसा कोई संस्थान नहीं दे पाए कि कल प्रधानमंत्री जी का यशगान लोग कर सके कि साहब डॉक्टर narendra modi जी जब यहाँ प्रधानमंत्री हुआ करते तो पचास हजार लोगों को, तो ऐसा कुछ नहीं। क्रूज चलाया जाता है, साथ साथ क्रूज की कंपनियां गुजरात की आती हैं। यहाँ के नाविकों के ऊपर पता चलता है कि जब भी बारिश का समय आता है तो उनके नाविक निषाद समाज को उनकी नाव, नाव रोक दी जाती है। लेकिन
क्रूज चलाया था जो Modi जी ने, एक, अ, पूरा बहुचर्चित वो क्रूज चला था जिसके लिए Modi खुद उद्घाटन के लिए गए थे, आखिर वो क्रूज है कहाँ? क्या वो चलता नजर आता है या फिर बंद क-, बंद पड़ा हुआ है?
<laughs> बहुत सही सवाल किया, क्योंकि ये वो लोग हैं कि आपको अच्छी तरह ख्याल होगा कि इन्होंने भगवान गणेश को भी दूध पिलाया था, और नीलू जी शायद आप पिलाए होंगे या नहीं, तो <laughs> लोग ये कहते थे जिनका गणेश जी ने, अच्छा आपने नहीं पिलाया, तो पता चला कि जिनका दूध नहीं पीते थे कहते साहब आप पाप किए होंगे। ये लोग ये काम किए कि यहाँ Varanasi से सुंदरबन वो क्रूज चलाया गया, कहा गया साहब इसमें विदेशी सैलानी आए हैं, और एक एक व्यक्ति की तेरह तेरह लाख रुपए, नीलू जी एक आम, आम आदमी आप सोचे हम आप तो नहीं दे सकते, तेरह लाख रुपए में लोग छप्पन दिन क्यों रहेंगे क्रूज पे भाई? कलकत्ते जाने के लोग चार घंटे में फ्लाइट से पहुंच जाएंगे, दिल्ली से Varanasi से।
आप ये कह रहे हैं कि वो क्रूज चला ही नहीं, उद्घाटन के बाद वो क्रूज चला।
और क्रूज मैं बता रहा हूं, क्रूज Varanasi से गाजीपुर गया क्योंकि पानी है नहीं, रेत में रुक गया। गाजीपुर से गया सासाराम में रुक गया, बक्सर में रुक गया, बक्सर से आया तो क्रूज कहाँ है कुछ भी पता नहीं, केवल दिखाना है। यहाँ पे एक डॉकयार्ड खोला गया नीलू जी, वहां पर आज भी एक भूसी लादी हुई, वो राइस ब्रोकन लादी हुई चावल की, वो पता चलता है कि आज भी वो खड़ी है। तो इस तरह से केवल सब्जबाग दिखाना, और केवल और केवल अहमदाबाद में आपने देखा होगा कि जिस तरह से वो रिवर फ्रंट बनाया गया था, एग्जैक्टली यही योजना है कि क्रूज यहाँ पे अस्सी घाट से लेकर के और जो नमो घाट, उसको पहले खिड़किया घाट कहते थे, इसके बीच में करीब पांच किलोमीटर, और इतने लोग हैं जो मां को, गंगा को मां कहा नीलू जी, पांच किलोमीटर गंगा मां के सीने को चीर करके नहर बनाया गया, बारह करोड़ रुपए जनता का लुटाया गया, और आज तक यहाँ का कमिश्नर, यहाँ का प्रशासन जवाब नहीं देता है कि साहब नहर किस लिए खोदी जा रही थी, वो नहर बाढ़ के पानी में डूब गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये वो लोग हैं, गंगा भी दोनों मना किया कि गंगा अपना मुहाना छोड़ देंगे, और आज यही हो रहा है कि भरे जाड़े में सैवाल काई जो होती है गंगा के किनारे लग जाती है।
हम्म।
तो पूरी तरह से मैं कहना चाहता हूं कि केवल और केवल बनारस के लोगों का दर्द नहीं दिखाया गया, एक कोई बड़ा हॉस्पिटल नहीं, एक कोई बड़ी यूनिवर्सिटी नहीं, एक कोई बड़ा कारखाना नहीं, केवल केवल प्रधानमंत्री जी बाबतपुर एयरपोर्ट से उतरने के लिए और अपने कार्यालय तक के लिए उस रोड का चौड़ीकरण सब और किया। जो लोग चाइना का विरोध करते हैं, आप बनारस आके टहल के देखिए, पूरी रोडों पे चाइनीज लाइटें हैं, किस तरह का चाइना का विरोध है। तो कहने का मतलब है कि एक कृत्रिम विकास दिखाया गया, कॉस्मेटिक डेवलपमेंट है, ऐसा कुछ नहीं। अगर होता तो बनारस के लोगों की आर्थिक क्षमता बढ़ती, बुनकरों की आर्थिक क्षमता बढ़ती। किसानों को लेकर बता दूं कि यहां पे स्टेडियम बनाने के नाम पे और कुछ कंपनियां जो बनाई जा रही हैं गुजरात को व्यापारियों को लेकर के, तमाम ऐसे करीब छियासी गांवों को उनकी जो है खरीद बिक्री को रोक दिया गया है, आप बेच नहीं सकते। किसान परेशान है कि अपनी वो इस समय जाड़े का सीजन चल रहा है, गेहूं की बुआई करे कि न करे। तो इस तरह से केवल और केवल ये चीज दिखाया जाता है कि प्रधानमंत्री के आने पे बनारस बहुत विकास कर रहा है।
ये है जो ये सारी दिक्कतें हैं, ये जाहिर सी बात है कि गोदी मीडिया तो इसके बारे में कभी बात नहीं करेगा। अब आज हम इसके बारे में बात कर रहे हैं तो लोगों को पता चलेगा कि आखिर क्या हो रहा है। आप विपक्षी पार्टी के हिस्सा हैं तो आपने भी इसको अलग-अलग माध्यम से इसको रेज किया, आपकी पार्टी ने रेज किया है। लेकिन जो Varanasi की जनता है वो तो यही जानती है कि देखिए narendra modi जी ने कितना विकास किया है। आखिर जनता खुश है Varanasi की या वो दुखी है इन चीजों से? क्योंकि जनता, क्योंकि अगर ले मैन्स माइंड से अगर आप देखिए तो Varanasi की सड़कों पे सब कहेंगे अरे जी Modi जी ने तो बहुत काम किया। मैं जब जब Varanasi गई हूँ वहां पर, चाहे वो, अ, जो विश्वनाथ जी का जहां पर मंदिर है या फिर आप, अ, और भी इलाकों में जाएं, वहां पर लोग यही कहते हैं कि देखो Modi आया, कितना विकास आया Varanasi में, और लोग उसी, उसी धारणा पर वोट डाल रहे हैं Modi जी को।
देखिए, एक एक चीज तो जरूर कहूंगा कि जिस मीडिया को निष्पक्ष होकर के बनारस के लोगों को उनकी दुख तकलीफ को उठाना चाहिए था, वो नहीं किया गया, आज तक नहीं किया गया। नीलू जी, वो आपका चैनल है, मैं धन्यवाद देता हूं कि आप सच्चाई से हमारी बातों को रखने, लोगों को सुना रहे हैं। सबसे पहली बात है कि जो धरोहर, जो हेरिटेज होता है, धरोहरों का नीलू जी संरक्षण होता है, उसका विकास नहीं होता। और धरोहर क्या थे? बाबा विश्वनाथ की गलियां, वो सर्पाकार गलियां जो काशी पुराण में वर्णित थे, उसको तोड़ दिया गया। साढ़े तीन सौ सौ मकान तोड़े गए जबरदस्ती और कॉरिडोर। और किस लिए?
नहीं, लेकिन जब तोड़ने की बात कही जाएगी तो ये कहा जाएगा कि हमने तो उसका नवीनीकरण कर दिया, हमने तो बिल्कुल एक उसको ऐसा बढ़िया टूरिस्ट स्पॉट बना दिया कि अब हजारों लोग आएंगे देखने के लिए।
आपको बता दूं कि चूंकि आज बहुत अच्छा सवाल आपने किया है, मैं उस गवा, उस घटना का इसलिए गवाह हूं कि मेरे नाम से पीआईएल थी हाई कोर्ट में, और हमने जब चीफ जस्टिस के सामने वहां पे अपनी पीआईएल के हमने कहा कि साहब मंदिर डिमोलिश हो रहे हैं, तो जज ने कहा कि क्या विकास के विरोधी, का विकास के विरोधी नहीं, लेकिन धरोहरों का संरक्षण हो।
हम्म।
मैंने उस चीज को अपने एनेक्सर में दिखाया और बता दूं जिस तरह से तमाम, मैं न्यायालय पे सवाल नहीं खड़ा, खड़ा करता, जिस तरह से दबाव का माहौल है उसको रोका नहीं गया, जबरन लोगों के घरों की लाइट काटी गई, लोगों की पानी काटे गए और लोग घर छोड़ने को, बेचने को विवश हुए। और मैं ये पूछना चाहता हूं, क्या बाबा विश्वनाथ क्या वहां फूड प्लाजा के भूखे थे क्या? बाबा विश्वनाथ के उस कॉरिडोर में जो कॉरिडोर बनाया गया, मैं उसको कॉरिडोर हम बनारस के लोग कहते हैं, क्योंकि वहां पे बाबा विश्वनाथ के अगल बगल वो फूड प्लाजा बनाया गया, वहां पे चार चार हजार के रूम बनाए गए, स्वीट बनाए गए।
हम्म।
उसके लिए क्या बनारस भूखा था? बाबा विश्वनाथ भूखे थे क्या? और केवल और केवल वहां पे शादी विवाह होती है, इसके लिए वो मंदिर का प्रांगण नहीं था। तमाम बनारस में ऐसी जगह है। टेंट सिटी बनाई गई, टेंट सिटी को लेकर के नरेंद्र मोदी जी ने फीता काटा था, एनजीटी ने नीलू जी मुकदमा किया है और सत्रह सत्रह लाख रुपए गुजरात की कंपनी ने मुकदमा ठोका है।
हम्म।
ये ये स्थिति है। और आप ये इसको देखिए, ये है, ये टेंट,
आप ये सारी कटिंग्स मुझे भेज दीजिएगा अभी व्हाट्सएप पे जब प्रोग्राम हो जाए।
बिल्कुल ये एसटीपी, एसटीपी प्लांट है, ये गौतम अडानी का एसटीपी प्लांट लगा। हाईकोर्ट इलाहाबाद ने कहा कि एसटीपी प्लांट लगने के बावजूद भी गंगा में दूषित जल, सीवर के जल क्यों गिर रहे हैं? तो जानते हैं, बहुत मजेदार तथ्य बताऊं, सरकारी वकील ने कहा कि साहब इसमें जो एग्रीमेंट है वो ये है कि आवश्यकता से अधिक दूषित जल आ जाएगा तो उसको शोधित नहीं कर पाएंगे। तो जज ने कहा क्या पैसा लुटाने के लिए दिया है? इस तरह से ये विकास, तो ये आम जनता के पास नहीं आता। न्यूज़ पेपरों में, प्रिंट मीडिया में ये खबरें पता चलता है, कभी भी स्थान नहीं पाती हैं, छोटे से छपती हैं। हम लोगों ने मेहनत करके इसको निकाला।
नहीं, लेकिन सही है संजीव जी, क्या ये बात सही है जो कुछ लोग मुझे बताते हैं, मेरे पास इसका सबूत नहीं इसलिए मैं आपसे पूछ रही हूँ कि क्या बनारस का भी गुजरातीकरण एक तरीके से हो गया है जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां की कंस्टिट्यूएंसी उन्होंने संभालनी शुरू की?
बिल्कुल गुजरातीकरण, मैं पहली बात की गुजरात से तो देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी भी आए थे और इसी बनारस में आए थे उस समय नीलू जी, जब यहाँ काशी विश्व, काशी
नहीं, मेरा ये पूछने का उद्देश्य ये था कि क्या गुजरात की ही कंपनियों को वहां पर मौका मिल रहा है, गुजरात के लोगों को ही नौकरियां जा रही हैं और बनारस के जो लोग हैं, Varanasi के जो लोग हैं, उनको कहीं ना कहीं इस पूरे प्रक्रिया में विकास के क्या उनको नजरअंदाज कर दिया गया है?
बनारस के लोगों को आप कह सकते हैं कि अगर बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो बनारस के लोगों पेटी कॉन्ट्रैक्टर होते हैं। आज क्रूज की बात करूं तो गुजरात की कंपनी, यहां तक कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर गुजरात के हैं।
हम्म।
जो बहुत बड़ी घटना हमने सुनाई, एक वाइस चांसलर बताए कि अपनी छात्रा के साथ न्याय नहीं करा पा रहा है, आईआईटी की छात्रा वो साउथ की है, अभी इन्होंने जो है तमिल, तमिल संगमम बनाया, कैसे दक्षिण की बेटी के लिए वो जवाब देंगे दक्षिण के लोगों को?
हम्म।
तीसरी बात कहना चाहता हूं कि यहाँ पे जो होटलों का एक पूरा कहता हूँ वो पूरी एक टीम आई हुई है। गुजरात के लोग हैं, बड़े बड़े यहाँ पे उद्योगपति, वो काम कर रहे हैं। तीसरी बात, यहाँ जो पुल एक बनाया गया था, आपको बताना चाहता हूं कि 2018 में यहाँ पे नीलू जी एक पुल बन रहा था, 18 लोग उस फ्लाईओवर के गिरने से मर गए और इंजीनियर जेल गया, लेबर जेल गया। और आपको बता दूं, कॉन्ट्रैक्टर के नाम पे देखिएगा वहां अज्ञात लिखा गया। और हम ये दावा करते हैं कि वो amit shah के किसी सहयोगी का वो कॉन्ट्रैक्ट था, आज तक उसमें कॉन्ट्रैक्टर जेल नहीं गया, 18 लोगों की मृत्यु हुई। तो कहीं ना कहीं पूरी तौर से बनारस में गुजराती उद्योगपति, गुजराती जो बिल्डर्स और गुजरात के जो लोग नरेंद्र मोदी की सरकार गुजरात से लेकर के देश में बनाने का सहयोग करते हैं, वो हावी हैं, गंगा जल पे हावी हैं। वही लोग हैं जो गंगा जल 18% जीएसटी के साथ बेचते थे, वही लोग हैं जो क्रूज चला रहे हैं, वही लोग हैं जहां पे रोडों के काम करते हैं, वही लोग हैं जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम पे ठेके ले रहे हैं, वही लोग हैं जो यहाँ फ्लाईओवर के नाम पे ठेके ले रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पूरी तरह से गुजरात हावी है। और मैं एक चीज और कह दूं कि भारतीय जनता पार्टी के लोग, यूपी के लोग, योगी आदित्यनाथ के लोग केवल और केवल अपना मुंह सिल करके रखे हुए हैं। इन्हीं के नरेंद्र मोदी जी का काम देखने वाले स्वर्गीय ओझा जी हुआ करते थे, उनके बारे में अभी दिवंगत हो गए कुछ दिन पहले, सुमन ओझा जी संभवतः नाम है या भूल रहा हूं। ओझा जी आपको बता दूं कि इतना भ्रष्टाचार किए कि संघ ने उनको पटना भेजा था। वो यहां पर किसानों की, गरीबों की गंगा के किनारे जो औने पौने दाम पे जमीनें ली थी और हर भारतीय जनता पार्टी का विधायक और सांसद जाकर के चंदे देता था। वहां पे वो किसी जो है एक मंदिर का निर्माण करना चाह रहे थे, तो बीच में भगवान शिव ने उनके साथ न्याय कर दिया, लूट रहे थे और चले गए। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि पूरी तौर से गुजरात और गुजरात की लाबी ने बनारस के हर क्षेत्र को लूटने का काम किया और केवल और केवल बिजनेस उनके पास जाते हैं। बनारस और पूर्वांचल के लोग पेटी कॉन्ट्रैक्टर बनकर के और मुंह सिल करके अपना काम करते हैं।
ये तो आपने बनारस की बात बताई, लेकिन अब अगर चुनाव की बात करें तो आपने देखा कि नीतीश कुमार की खबरें आ रही थी कि नीतीश कुमार शायद Varanasi से लड़ेंगे और उन्होंने एक रैली भी करने की कोशिश की थी, मेरे ख्याल से 22 या 26 दिसंबर को वो होने वाली थी।
जी
उस रैली का परमिशन उनको मिला नहीं, वो रैली रद्द कर दी गई। अब मोदी जी के ही जो मंत्री हैं, केंद्रीय मंत्री giriraj singh, वो अब कह रहे हैं कि अरे किसी में भी हिम्मत है तो वो आओ और मुझे Varanasi से चुनाव लड़के दिखाओ। आखिर क्या कर क्या रहे हैं? क्या giriraj singh चाहते नहीं है कि मोदी जी बनारस में पनपे? ये कौन सी रणनीति है और ये बयान ये अजीब सा कैसे उन्होंने दे दिया?
नीलू जी, सबसे पहले तो मुझे लगता है कि नरेंद्र मोदी जी के सहयोगी गिरिराज जी खुद भी लगता है वो चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी चुनाव हारे।
हम्म।
स्पष्ट रूप से कह रहा हूं, क्योंकि जो भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश और बिहार के नेता हैं, कहीं न कहीं जिस तरह से तीन राज्यों में जो तानाशाही चली, शिवराज सिंह चौहान को मुख्यमंत्री न बनाना, वसुंधरा राजे को मुख्यमंत्री न बनाना, रमन सिंह को मुख्यमंत्री न बनाना, इसी तरह से उत्तर प्रदेश के चाहे योगी आदित्यनाथ की टीम के लोग हों, चाहे केशव प्रसाद मौर्य की टीम के लोग हों, चाहे गिरिराज चौहान, ये चाह रहे हैं कि किसी तरह नरेंद्र मोदी चुनाव हारे अगर ये जीतेंगे तो तानाशाही हावी रहेगी और कहीं ना कहीं इनके भविष्य पे वो, वो जो है तलवार लटक रही है। और कैसे आप बताइए, अगर डर नहीं था तो इंडिया गठबंधन ने अभी कोई उम्मीदवार घोषित नहीं किया, लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री यहाँ पे आकर के अपनी सभा करना चाहते थे माननीय नीतीश कुमार जी। प्रधानमंत्री की सभा हो सकती है, उनकी सभा तो दस दिन बाद है, एक हफ्ते बाद है, क्यों नहीं परमिशन दिया? क्या एक मुख्यमंत्री आके अपनी सभा नहीं कर सकता? इसलिए कि बनारस, Varanasi संसदीय क्षेत्र का जो मतदाता उसके बारे में बता दूं आपको कि यहाँ पे Varanasi मतदाता, Varanasi क्षेत्र में तीन लाख से ज्यादा पटेल मतदाता है। और आज पटेल मतदाताओं के बीच में अगर बात चलती है इस पूर्वांचल में, उत्तर प्रदेश के करीब करीब मुझे लगता है कि बारह से तेरह लोकसभा सीटें पटेल मतदाता प्रभावित कराता है। और कहीं ना कहीं जो शंका ये लग रही है कि नीतीश कुमार फूलपुर से चुनाव लड़ सकते हैं, बनारस में सभा करने का मतलब है कि मिर्जापुर पटेल बाहुल क्षेत्र है वो प्रभावित होगा, बनारस में सभा करने का मतलब है कि बनारस प्रभावित होगा, बनारस में सभा करने का मतलब है कि इलाहाबाद जो क्षेत्र है वहां पे फूलपुर वो प्रभावित होगा। इसलिए ये डरे हुए लोग हैं, तभी narendra modi जी और योगी आदित्यनाथ ने वो सभा नहीं होने दी। और गिरिराज चौहान, मैं बिल्कुल कह रहा हूं कि इन्होंने narendra modi के हारने की सुपारी ले रखी है। इसलिए मैं दावे के साथ कहता हूं कि narendra modi अपनी अगर वो एक तरह से संज्ञान न लेते तो मुझे लगता है कि उनकी सभा करा देते। डरे हुए लोग हैं इसलिए सभा नहीं होने दी। और आज जो है मैं पढ़ रहा था, पूर्व गवर्नर रघुराम राजन के बयान अभी आए हैं, ये कह रहे हैं कि साहब दो जो है चौबीस साल बाद जो है भारत विकसित देश हो जाएगा दो हज़ार सैंतालीस तक। रघुराम राजन कह रहे हैं कि मजाक चल रहा है क्या, जिस देश में 35 परसेंट लोग कुपोषण है, यानी जो बच्चा आज पैदा हुआ है दस साल बाद वो लेबर फोर्स में शामिल होगा, मजाक चल रहा है। आप कह रहे हो कि दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित हो जाएगा और हिंदुस्तान के चौंतीस परसेंट लोग, ये रघुराम राजन कह रहे हैं, जो व्यक्ति आपके मनमाने जो है नोटबंदी न करने के नाते जो आपकी नौकरी छोड़ करके चला गया, वो रघुराम राजन इस देश का पूर्व गवर्नर कह रहा। तो कहीं ना कहीं पूरी तौर पे एक चीज जरूर कहूंगा कि गोदी मीडिया narendra modi की जी के साथ, मैं दावे के साथ कहता हूं नीलू, जिस तरह आप साथ में विश्वास लेके बात कर रहे हैं, कांग्रेस के साथ, विपक्षी साथियों के साथ एक हफ्ते केवल गोदी मीडिया निष्पक्ष होकर के बात करे तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि narendra modi बनारस से चुनाव लड़ने का ख्वाब भूल जाएंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छे से चीजों को बताया है कि आखिर क्या है, कौन सा सब्जबाग narendra modi बनारस को लेकर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि जो कच्चा चिट्ठा है वो संजीव सिंह ने पूरा खोला है कि किस तरीके से बनारस का बंटाधार एक तरीके से हो रहा है विकास के नाम पर, ये पूरी दुनिया भी देखेगी।
बिल्कुल।
Thank you so much Sanjeev ji, आप इस समय हमारे साथ जुड़े और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा, फीडबैक दीजिएगा और बने रहिएगा मेरे साथ News Launcher पर। Thank you.